नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है ashutosh, आपका स्वागत करता हूं आपके अपने YouTube channel A to Z ePathshala में। मेरे साथ में इस वीडियो में आप बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट ट्रिक्स सीखने जा रहे हैं, जो ट्रिक्स आपके एग्जाम में हमेशा 10-15 नंबर आपके बढ़ा देंगी। तो इस ट्रिक्स को आप जो है बहुत ही ध्यान से देखिएगा, सुनिएगा और इनको फॉलो भी करिएगा। जब आप इसको फॉलो करेंगे तो आपको खुद पता चलेगा कि हाँ, इससे आपका फ़ायदा हो रहा है। बिना पहले इस्तेमाल किए इसका विश्वास ना करिएगा, बिल्कुल पहले इसको सीख लीजिए, देख लीजिए और उसके बाद फिर इसको फॉलो करिए। फिर देखेंगे आप कि हाँ, ये इसमें जो है आपका इस कुछ नंबर बढ़े जा रहे हैं, कुछ क्वेश्चन आपके सही हो जा रहे हैं। तो इस बात को ध्यान रखिएगा। देखिए, शुरू करते हैं हम आज का वीडियो। अगर पसंद आए तो इसको लाइक करिएगा, सब्सक्राइब करिएगा चैनल को और कुछ लोगों को शेयर भी ज़रूर करिएगा। देखिए, सबसे पहले कोई भी एग्ज़ाम आपका जो है उसमें दो चीज़ें आपकी जो है इम्पोर्टेंट होती हैं। पढ़ाई, बिना पढ़ाई के तो एकदम नहीं किया जा सकता, और दूसरा तुक्का भी जो है काम करता है। बहुत सारे आपके मार्क्स जो है बढ़ाने का काम करता है। आप हर एक चीज़ तो पढ़ नहीं सकते, लेकिन जो चीज़ें पढ़े होते हैं तो ये आप ट्रिक और टेक्निक जो मैं बताऊंगा वो फॉलो करते हैं तो उस तरह से आप जो है इसमें कुछ नंबर आपके बढ़ जाते हैं, जिसकी वजह से सिलेक्शन हो जाता है। और कुछ ही नंबर से बहुत सारे लोगों के मार्क्स रुक जाते हैं और उनका सिलेक्शन नहीं हो पाता है। तो तो इन चीज़ों को बहुत ही ध्यान से देखिएगा, सुनिएगा कि आपको क्या-क्या करना है। जो पढ़ाई आप कर चुके हैं, अभी आपके एग्ज़ाम जितने भी अब आगे आने वाले हैं उनमें इनको फॉलो आप कर सकते हैं और आप देखेंगे कि इसके आपका बहुत फ़ायदा फ़ायदा भी मिल रहा है। ये जान लीजिए, कोई भी एग्ज़ाम हो उसमें आपको ये वीडियो बहुत ही ज़्यादा काम करेगी और बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद होगी आपके लिए साबित। इसके आप अगर किसी सेक्शन में वीक हैं और उसमें क्वालिफाई नहीं हो पा रहे हैं तो भी ये समझ लीजिए काम कर जाता है कि बहुत बार आपको जब सेक्शन में पता चल रहा है दो चार क्वेश्चन की और ज़रूरत है और आपने इस तरीके से किया तो ये आप उस तरह से इंक्रीज़ कर सकते हैं। इसमें आपको पहले मैं एक बताऊंगा कि पेपर को कैसे अटैम्प्ट करते हैं और उसके बाद में और ट्रिक्स और टेक्निक्स बताएंगे कि हाँ किस तरह से आप पूरा पेपर सॉल्व कर सकते हैं और कितनी आसानी से बढ़िया नंबर ला सकते हैं। इस तरीके से आपको जो है बहुत पुराना पढ़ा हुआ भी जो है वो भी देखिएगा, याद आ जाएगा और बहुत सारी चीज़ें आपको जो है इसमें समझ में आएंगी। और जब इसको आप ट्राई करेंगे और इसको लगाएंगे अपने एग्ज़ाम में और घर में प्रैक्टिस सेट पे, तो आपको समझ में आएगा कि हाँ कितनी बढ़िया गजब की बात इसमें बताई गई है। ठीक, तो फिर आगे इस चीज़ को आप ज़रूर लागू करिएगा। मैं बिल्कुल नहीं कह रहा कि आप ऐसे ही आंख बंद करके भरोसा कर लीजिए। इसको पहले प्रैक्टिस सेट में अपने सॉल्व करिएगा, देखिएगा, फिर उसके बाद में इसको आप लागू करेंगे मेन एग्जाम में तो आप देखेंगे कि हाँ आपका बहुत बड़ा फ़ायदा हो रहा है। ठीक, फिर उसके बाद में आगे चलते हैं, पहला पॉइंट देखते हैं एग्जाम पेपर अटेम्प्ट कैसे करना चाहिए। देखिए, ये चीज़ बहुत सारे लोग गलती कर देते हैं और इस वजह से उनका पेपर छूट जाता है। नए नए एग्जाम देने जाते हैं, उनके लिए भी बहुत बड़ी दिक्कतें ये होती हैं। पेपर हमेशा तीन स्टेप में करना चाहिए, तीन स्टेप में नहीं तो मिनिमम दो स्टेप में तो करना ही करना चाहिए। ये मैंने एक एग्ज़ाम की बात नहीं बता रहा हूँ, मैंने आठ नौ एग्ज़ाम क्वालिफाई कराए करे हुए हैं। तो मैं हमेशा इसी प्रकार से जो मैं बातें इसमें बताऊंगा आपको, वो सभी मेरी एग्ज़ाम में ही फॉलो की हुई बातें हैं, कहीं और अलग से मैं उन बातों को नहीं लाया हूँ। मैंने अपने जो फॉलो किया है वो चीज़ हमको इसमें हम बता रहे हैं। तो हमेशा तीन स्टेप में मैं करता था, नहीं तो दो स्टेप तो मिनिमम होना ही होना है अगर इजी पेपर है तो, नहीं तो टफ पेपर है तो तीन स्टेप हो जाते थे। अब उसमें करना क्या होता है, सबसे पहले जो है एक स्टेप में तीन तरीके से तीन पार्ट में भाग कर लीजिए अपने एग्ज़ाम को। एक में क्या है, सबसे पहले हमें करने हैं बहुत सारे इजी क्वेश्चन, जो एक नज़र में हमारे होते जा रहे हैं वो वाले क्वेश्चन, ये सबसे जो पहले जो है बहुत अच्छे से आते हैं, हमें क्वेश्चन आते हैं बहुत अच्छे से, वो क्वेश्चन आपको सबसे पहले करने होते हैं। फिर उसके बाद में दूसरा नंबर आता है, उसमें क्या कौन से क्वेश्चन करने होते हैं जो हमें आते हैं लेकिन टाइम टेकिंग है और वो टाइम लगाएंगे, तो वो वाले क्वेश्चन हम जो है टाइम वाले, टाइम टेकिंग, उनको आप जो है उसमें सेकंड नंबर पे सॉल्व करते हैं। सबसे ज़्यादा टाइमिंग जो है वो इसी में लगती है, इसमें जो है सबसे कम टाइमिंग लगती है। आपको सब आते जाते हैं रहते हैं, तो आप जैसे दो घंटे का पेपर है तो उसमें दो घंटे के पेपर में आप बीस मिनट में ये वाले क्वेश्चन आराम से पूरे पेपर के कर सकते हैं। जो भी ज़रा सा भी अटक रहे हैं उसको आगे बढ़िए क्वेश्चन को, जैसे ही देखते हैं क्वेश्चन समझ में आ जाता है कि ये हम कितनी देर में कर पाएंगे, उस तरह से इसको अटकते हैं अगर, तो आप उसको अटकिए नहीं, एकदम छोड़ दीजिए, आगे बढ़िए। और आगे के एग्जाम क्वेश्चन जो एकदम ईजी ईजी आते हैं तुरंत आपको पता है वो वाले सारे कर लीजिए, अटकना नहीं है किसी क्वेश्चन में, कोई भी क्वेश्चन में टाइम वेस्ट नहीं करना है। फिर दूसरा टाइम आता है जो उसमें टाइम टेकिंग वाले क्वेश्चन है उनको लगाइए। दो बीस मिनट जब दो घंटे के पेपर में इसमें लगा देंगे तो सबसे ज़्यादा टाइम जो आपका लगेगा वो इसी में लगेगा। सबसे ज़्यादा टाइम आपको इसमें देना है, इसमें आपको कम से कम जो है पचास से साठ मिनट आपको इसमें देने हैं, इससे ज़्यादा ही आपको देना सक-, पड़ सकता है, नहीं तो फिर आप पचास से साठ मिनट इसमें दीजिए आराम से। बीस मिनट में ये किया, फिर पचास से साठ मिनट में ये किया। इसमें आप टाइम अपने अकॉर्डिंग हल्का फुल्का चेंज भी कर सकते हैं, ऐसा नहीं है कि एकदम ये हार्ड एंड फास्ट रूल है। फिर उसके बाद में जब आप तीसरे नंबर पे आएंगे तब आपका दिमाग बहुत तेज़ी से चलने लग जाता है। जब ये दिमाग बहुत तेज़ी से चलने लग जाता है तब जो हमारे थोड़े टफ वाले क्वेश्चन भी होते हैं ना, और ज़्यादा टफ, ये जो टफ हैं क्वेश्चन, ज़्यादा दिमाग लगाने वाले हैं, तो ये क्वेश्चन भी आपके सॉल्व होना शुरू हो जाते हैं। तब उसमें आपको परेशानी नहीं होगी, यहाँ पर दिमाग आपका बहुत तेज़ चल रहा होगा। कई बार आप देखते हैं कि कोई क्वेश्चन एकदम आखिरी समय में हम जल्दी जल्दीबाजी में कर रहे होते हैं और वो क्वेश्चन हमसे तुरंत हो जाता है और पहले हम कर रहे होते हैं तो नहीं होता है। तो होता क्या है, उससे पहले हमारा दिमाग जो है वो एकदम बढ़िया से वर्किंग कंडीशन में आ चुका होता है और पूरी तरीके से जग गया होता है, तो हमें सारी चीज़ें लगभग याद आ रही होती हैं और हम उस क्वेश्चन को कर ले जाते हैं। तो ये काम इस तरह से आपको क्वेश्चन पेपर को अटैम्प्ट करना है हमेशा, हल्का फुल्का इधर उधर चेंजेस आप थोड़ा बहुत अपने हिसाब से कर सकते हैं। फिर दूसरा देखिए आगे नंबर आता है, कोई भी पेपर में ज़्यादा नंबर लाने हैं अगर आपको, तो उसके लिए आपको सैम्पल पेपर सैंपल पेपर बहुत सारे लगाने पड़ेंगे। हमने हमेशा सैंपल पेपर्स या हमारे पास जितने भी एग्जाम मैंने दिए हैं, क्वालिफाई किए हैं, उनके सैंपल पेपर्स की मोटी मोटी बुक्स रखी हैं कि मैंने उसके क्वेश्चन सब खूब लगाए हैं। फिर दूसरे होते हैं प्रीवियस ईयर पेपर। मैंने हमेशा अपने वीडियोस में आप लोगों को बताया है कि आपको प्रीवियस ईयर पेपर्स जो है वो तो ज़रूर ही ज़रूर सॉल्व करने हैं। ठीक, पहले प्रीवियस ईयर सॉल्व करिए, फिर उसके बाद सैंपल पेपर उनको सॉल्व करिए उनके। ठीक, तो प्रीवियस ईयर पेपर जो है उनसे क्या होता है, आपके कम से कम 40 से 50% क्वेश्चन आपको प्रीवियस ईयर पेपर से ही मिल जाते हैं। तो ये जो है सेम टाइप के होते हैं और कुछ क्वेश्चन तो आपको इस तरह के मिलेंगे जो प्रीवियस ईयर क्वेश्चन से ही बनाए हुए रहते हैं, उन्हीं के ऑप्शन को बदल के दूसरा क्वेश्चन ज़रा सा पूछ लिया जाता है। तो इस तरह के क्वेश्चन आपको 40 से 50% मिलेंगे और आपके एग्जाम को क्वालिफाई करने के लिए ये एक बहुत ही बड़ा अच्छा रोल प्ले करते हैं। ठीक, उसके बाद में सैंपल पेपर आप सॉल्व करते हैं तो उससे आपको पता चलता है कि आपकी कौन-कौन सी गलतियां हैं, क्या-क्या गलतियां आप एग्ज़ाम में कर रहे हैं। तो इससे आपको ये चीज़ें समझ में आएंगी। तो ये दोनों काम करना आपको पढ़ाई के बाद में बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। आपने बहुत पढ़ लिया लेकिन आप एग्ज़ाम में देने इन दोनों को काम को किए हुए बिना जा रहे हैं अगर, तो आपको बहुत सारी दिक्कतों का सामना एग्ज़ाम में पड़ेगा करना। अब यही वाली ट्रिक जो बताई आपको हमने कि तीन पार्ट में करना है, तो ये आपको इसमें फॉलो करना है सैंपल पेपर में और प्रीवियस पेपर में। तब उसके बाद में आपको भरोसा होगा कि हाँ, हम इस तरह से जब क्वेश्चन पेपर कर रहे हैं तो फिर हम जो है ज़्यादा क्वेश्चन कर ले जा रहे हैं। और अगर डायरेक्ट करते जा रहे हैं और उनमें कंफ्यूज होते जा रहे हैं सीधे सीधे एक नंबर से लेके सौ नंबर तक, तो फिर उसमें जो है हमें दिक्कतें का सामना करना पड़ रहा है। ये चीज़ आप जब इसमें सैम्पल पेपर में करेंगे तो आपको खुद ही समझ में आ जाएगा कि हमारी बताई हुई ट्रिक जो है एकदम कारगर है और आपके ऊपर भी लागू हो रही है। फिर उसके बाद में अगला पॉइंट आता है, उस पॉइंट में हम आपको बताएं तो रिवीजन हमेशा एक बुक से करिए। हमेशा रिवीजन एक बुक से करना चाहिए, अलग-अलग बुक से रिवीजन नहीं करना चाहिए। ठीक, बिल्कुल आप रिवीजन एक बुक से करिए, आप पूरा फाइनल लास्ट में एकदम ऑथेंटिक बुक रखिए, कोई भी जो भी बुक ऐसे नहीं कि इधर उधर की बुक वो भी रखनी, स्टैंडर्ड बुक रखनी है आपको, स्टैंडर्ड बुक रखिए और उसी से ही आपको इसको अच्छे से पढ़ाई करनी है। ठीक, जब इसको अच्छे से पढ़ाई करेंगे तभी आप जो है इससे फ़ायदा आपको मिलेगा। फिर देखिए, फिर आगे आगे, आगे देखते हैं, बढ़ते हैं। एक ट्रिक आपको हम बताते हैं। ट्रिक के लिए आप बहुत देर से इंतज़ार कर रहे होंगे कि सर तो ट्रिक तो बता ही नहीं रहे हैं, तो उसके लिए जो है हम बताते हैं। मैथ और रीजनिंग में देखिए एक ट्रिक हमेशा लागू होती है। वो ट्रिक हमेशा देखेंगे आपको ज़्यादातर क्वेश्चन में अगर आपको कोई अलग से, अब देखिए तुक्का, इसको तुक्का बोलेंगे आप वो अलग बात है, लेकिन ये एक साइंस वाली देख लीजिए टेक्निक है, ये एक साइकोलॉजिकल टेक्निक है। इस चीज़ को टेक्निक आप दिमाग लगा करके नंबर ला सकते हैं। इस तरह से तुक्का तो बोलने को तो बोल लीजिए, लेकिन इसमें दिमाग लगाना है आपको। दिमाग ये होता है कि हमेशा जब भी, अ, आपको कोई भी क्वेश्चन मिल रहा है उसमें अगर देखेंगे बिल्कुल अलग सी वैल्यू, बिल्कुल अलग अलग लगने वाली वैल्यू मैथ और रीजनिंग में जो एकदम अलग लगने वाली वैल्यू होगी वो आपकी कभी भी आंसर नहीं होगी, वो आपकी कभी भी आंसर नहीं होगी, हमेशा वो ज़बरदस्ती ऑप्शन डाला गया हुआ होता है। मैक्सिमम चांसेस यही होते हैं, कभी-कभी तो हल्का फुल्का चेंजेस हो ही जाएंगे, लेकिन मैक्सिमम चांसेस यही रहेंगे आपके कि वो हमेशा अलग से डाला हुआ वैल्यू रहती है। जैसे कि मान लीजिए दो चार छः दे रखा है और उसमें एक और नंबर सात दे रखा है, तो ये सात नहीं होगा आंसर, ये ही इनमें से ही आंसर होगा। ठीक, रीजनिंग में भी इसी तरह से तीन डायग्राम गोले वाले दे रखे हैं, एक डायग्राम आपको त्रिभुज वाला दे रखा है अगर, तो ये नहीं होगा आंसर, इन्हीं तीनों में से ही आंसर होगा, मिलेगा आपको। ये चीज़ लगा के देखिएगा आपको, ठीक, इसमें आपको फिर ज़्यादा कुछ सोचना नहीं पड़ेगा, एक दो आपके ऐसे ही ऑप्शन जो हैं वो एलिमिनेट हो जाएंगे आसानी से। ठीक, फिर दूसरा बढ़ते हैं आगे, दूसरी ट्रिक बताते हैं आपको। दूसरी ट्रिक जो है, अगर ये आपकी जीएस में लगती है सबसे ज़्यादा, ठीक, जीएस है, हिंदी है, इन सब में ये क्वेश्चन आपके ए, ए, वो ये सभी क्वेश्चन आपके जो हैं वो बिल्कुल आपके मिल जाएंगे क्वेश्चन इस टाइप के, इसमें ज़रूर एक ना एक क्वेश्चन, दो क्वेश्चन आपको ज़रूर मिलते हैं इसमें। ये देखिए, जानते हैं क्या होता है, जैसे चालीस क्वेश्चन आ रहे हैं, चालीस क्वेश्चन इस वाली ट्रिक में क्या है कि कहीं पर आपको all of them, all of them मिल जाए, अब ऑल ऑफ देम मिल जाए और या फिर नन मिल जाए। जब नन मिल जाए तो होता क्या है इसमें, जैसे कि कोई भी पेपर बना रहा होता है तो उसमें चालीस क्वेश्चन उसको सेलेक्ट करने हैं। अब चालीस क्वेश्चन अगर उसको सेलेक्ट करने हैं, उसने उनतालीस क्वेश्चन सेलेक्ट कर लिए और उसमें से आपको एक क्वेश्चन ऐसा मिल रहा है जिसमें ऑल ऑफ देम और एक में नन दे रखा है, तो उस जगह होता क्या है कि वो क्वेश्चन एक सबके मन में आता है यार सारे तरह के क्वेश्चन तो दे ही दिए, एक तो ऑल ऑफ देम वाला तो हमने क्वेश्चन ही नहीं डाला है। आप भी पेपर बनाएंगे तो आप भी यही कहेंगे यार नन वाला तो कोई क्वेश्चन ही हमने नहीं डाला है एक को, तो हम देखेंगे क्या सोचेंगे, अच्छा इसमें से एक दो क्वेश्चन हटाओ और हम एक जो है ऑल ऑफ देम वाला और नन वाला क्वेश्चन इसमें डाल देते हैं, तो हमेशा फिर उसका आंसर आपको नन मिलेगा या फिर ऑल ऑफ देम मिलेगा। यही तरह का क्वेश्चन आपको मिलेगा अगर आप देख रहे हैं आपके चालीस क्वेश्चन में सिर्फ एक ही इस टाइप का क्वेश्चन है। अब सारे ही क्वेश्चन अगर इस तरह के आ जाएंगे तो उसमें तो होगा नहीं, लेकिन अगर एक ही दो क्वेश्चन आपके आ रहे हैं तो उस जगह पर ये आंसर होने के बहुत ज़्यादा चांसेस रहते हैं। लेकिन अगर आपको अपना दिमाग लगा रहे हैं, कोई आपको आंसर आ रहा है तो अलग बात है, लेकिन ये चीज़ को अप्लाई करके देखिएगा। जब इस आप इस चीज़ को अपना पेपर में ऐसे पहले ही अप्लाई करके देखेंगे तो आपको समझ में आएगा कि हाँ ऐसा ये चीज़ साइकोलॉजिकली सही बात है, मैं एकदम सही बात बता रहा हूँ आपको। ठीक, तो इस चीज़ को ज़रूर लागू करिएगा। फिर आगे बढ़ते हैं, आगे एक ट्रिक बताते हैं। देखिए, जब अगर आपको दो ऑप्शन आप एलिमिनेट कर रहे हैं तो उसके पहली बात तो ये जान लीजिए उसमें आप ज़रूर तुक्का मारिएगा, चाहे निगेटिव मार्किंग हो चाहे ना हो, आपको उस जगह पर तुक्का ज़रूर मारना है। अगर चार ऑप्शन ये दे रखे हैं उसमें से आपने जो है दो ऑप्शन को आपको पता है कि ये दोनों गलत है, ये दोनों गलत हैं, तो ये जो है अगर आपको पता चल रहा है कि ये क्वेश्चन आपके दो में से कोई आंसर होगा तो इसको ज़रूर मारना है। अब इसमें भी जो है हमारी ज़्यादातर प्रोबेबिलिटी क्या होती है, अगर आपका ये दो क्वेश्चन आंसर जो है गलत हो जा रहे हैं लास्ट के, तो उसमें आप हमेशा बी मारिए, बी के चांसेस बहुत ज़्यादा रहते हैं, बी के चांसेस बहुत ज़्यादा रहते हैं। ये चीज़ ऑफलाइन पेपर में तो हंड्रेड परसेंट होती है, ऑनलाइन भी पेपर में आपको जो ही रहते हैं मिडिल के ही वो ज़्यादा आंसर आपको मिलेंगे, देखेंगे आप तो फिर ये आपको मिल सकते हैं, ठीक हो, ऑर्डर सफल होते रहते हैं, ये बात मैं मानता हूँ, लेकिन फिर भी देखेंगे आपको यहाँ मिडिल वाला आंसर आपको मिलेगा, ये चांसेस बहुत ज़्यादा रहते हैं। हाँ, हालांकि उसमें एकदम नहीं ये हंड्रेड परसेंट श्योरिटीज़ नहीं कह रहे हैं, लेकिन आप जब ये चीज़ को प्रैक्टिस पेपर में सॉल्व करेंगे तो आपको पता चलेगा कि हाँ जैसे चांसेस ज़्यादा हैं इस चीज़ के, ठीक। तो हमेशा ये मारिएगा, या फिर चार ऑप्शन में आपको पहला और ये दोनों गलत पता चल गए तो आप इसमें जो है सी मारिएगा, ये रहता है ऑप्शन हमेशा कि इसमें सी वाला हो जाएगा। आप जिसमें अब जब या फिर बी और सी में लगाना है तो इसमें आपको जो समझ में आए लगा सकते हैं, ठीक। ये दोनों गलत पता चल रहे हैं तो बी और सी में एकदम फिफ्टी फिफ्टी की प्रोबेबिलिटी रहती है। तो इस चीज़ को इस तरह से ध्यान रखिएगा कि हमेशा जो है बी और सी ऑप्शन के होने के चांसेस बहुत रहते हैं, क्योंकि जब एग्जामिनर पेपर बनाता है तो वो सोचता है यार ए ऑप्शन में यार हम सही आंसर दे देंगे तो फिर वो आगे पढ़ेगा ही नहीं, तो ए ऑप्शन में नहीं देता, फिर बी में देता है, फिर सी में देता है, डी में होता है कि अरे यार जब ये तीन अगर गलत निकाल ही लेगा तो वो फिर सी डी में हमारा आंसर बता देगा सही से। इसलिए थोड़ा कंफ्यूज करने के लिए बी सी ऑप्शन हमेशा से ज़्यादा बनाए जाते हैं। ये आप किसी भी एग्ज़ाम में देखिए, और सभी लोग कहते भी हैं कि सी ऑप्शन अंधी मारना तो सी मारना, नहीं तो बी मारना, ये आपने बहुत बार सुना भी होगा, ठीक। तो ये आपकी इंपॉर्टेंट इस तरह से बात थी, इससे भी आप देखेंगे आपके बहुत सारे क्वेश्चन इसमें सही हो जाएंगे। ये आपके सभी एग्जाम्स में क्वालि-, सभी तरह के क्वेश्चंस में ये आपके काम आएगी। और फिर आगे बढ़ते हैं, चौथा देखते हैं पॉइंट। चौथा पॉइंट क्या है, ये कहता है ये आप सभी में आपका ये लागू होगा। इसमें आप देखेंगे कि चार ऑप्शन जैसे दे रखे हैं, ये आपके चार ऑप्शन है ए बी सी डी, ठीक, चार ऑप्शन दे रखे हैं। इसमें आप देखेंगे एक इतना बड़ा लिखा हुआ है, एक इतना बड़ा ऑप्शन लिखा है, एक इतना बड़ा हुआ लिखा हुआ है और एक इतना लंबा लिख रखा है। तो इसमें ऑप्शन आपका ये सही होगा, बिल्कुल सही होगा। देखिए, क्योंकि इतनी लंबी मेहनत अगर ये तीन ऑप्शन दे रहा है और सेम ऑप्शन अगर उसको मिल रहा होता है तो वो इत-, इसमें इतनी मेहनत नहीं करता। चाहे आप भी इंसान हैं, कोई और भी इंसान है, वो भी पेपर बनाने वाला भी, तो वो भी इसमें मेहनत नहीं करेगा और वो भी थोड़ा आलस करेगा, कहेगा यार कौन लिखे, इस वाले को भी वो इतना ही बड़ा आंसर लेके और आपको दे देगा कि हाँ इनमें से चारों में से पहचानो। लेकिन उसको इतनी लंबी आंसर लिखनी पड़ी तो उसका ये एक मजबूरी रही होगी, कोई ना कोई मजबूरी इस वजह से लिखना पड़ा, क्योंकि उसको सही ऑप्शन भी देना था उसमें से, तो उसने ये मजबूरी की वजह से ये ऑप्शन दिया। तो आप देखेंगे तो कि ये वाला क्वेश्चन आपका इसी तरह से ही सॉल्व हो जाएगा कि हाँ इसमें यही आंसर होगा। तो इस तरह के बहुत बार क्वेश्चन आते रहते हैं, आप इन सारे क्वेश्चन को आप लगाइए, ठीक। अब चारों ही आप सोचिए कि चारों ही बराबर दे रखे हैं, तब कौन सा लगाएंगे, तब तो भैया आपको पढ़ना पड़ेगा। ऐसा थोड़ी ना है कि एकदम हर जगह सारा तुक्का ही लग लग के काम चल जाएगा, तब आपको पढ़ना पड़ेगा, तभी एग्जामिनर आपका जो है वो ज़्यादा स्मार्ट है, ठीक। लेकिन कुछ जगहों पे एकदम लंबे, अब चार जगह लंबे लंबे दे देंगे, चार ऑप्शन, तीन ऑप्शन लंबे लंबे दे दिए, एक छोटा दे दिया, तो वहाँ पर भी यही उम्मीद रहती है कि ये वाला सही होगा, नहीं तो फिर वो एक और लंबा ही ऑप्शन देता, दे नहीं सकता था, इसलिए एक छोटा ऑप्शन दे दिया। तो इस तरह से ये चीज़ें भी आपकी टेक्निक है कि किस तरह से आप लगा सकते हैं इनको, और ये चांसेस इनके होने के, सही होने के बहुत ज़्यादा रहते हैं। आप इन चीज़ों को अपने पास पहले प्रैक्टिस सेट पे अपनी सब जगह पर अप्लाई करके देखिए। तो जैसे कहते नहीं घड़ी का ऐड आता है कि हाँ पहले इस्तेमाल करें वैसे फिर विश्वास करें, वैसे ही आप जो है ये ट्रिक का भी जो है मैं आपसे कहना चाहूँगा कि पहले इस्तेमाल करें फिर विश्वास करें। ठीक, जब ये इनको आप पहले इस्तेमाल करेंगे तो आपको खुद ही समझ में आएगा कि हाँ इसमें कैसे हमने जो किया उसका हमें भी कोई बेनिफिट मिल रहा है या नहीं मिल रहा है, वो आपको अच्छे से समझ में आ जाएगा। ठीक, तो फिर अगर और कोई कन्फ्यूजन हो और अगर इस तरह की और ट्रिक्स जो मैंने अपने एग्जाम्स में अप्लाई की हैं वो अगर आपको और जाननी है तो इनको कमेंट करिएगा। अगर ये वीडियो पसंद आई हो तो इसको लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए चैनल को और कुछ लोगों को शेयर ज़रूर करिए, जिसमें मुझे भी पता चले अगर आपको इस तरह से फ़ायदा हो रहा है तो मैं आपको और भी ज़्यादा इस तरह की मैं बहुत सारी ट्रिक्स आपको बता सकता हूँ जो मैंने प्रैक्टिकली अपने एग्ज़ाम्स में अप्लाई की और उन एग्ज़ाम को क्वालिफाई भी किया हुआ है। ठीक, मिलेंगे अगले वीडियो में। नमस्कार, धन्यवाद। बढ़िया से मस्त रहिए, पढ़ते रहिए।